नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक कुमार शुक्ला। आज हम आपको बताएँगे साढ़े सात के भी alternator के बारे में, जिसमें देखिए हम इसमें पेपर लगाएँगे, एक हरे पेपर लगाएँगे और एक सफ़ेद पेपर लगाएँगे, लेदराइज पेपर। इसमें सोलह स्लॉट हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कंप्लीट प्रोसेस आपको बताएँगे। इसको अच्छे से हम पेपर लगाएँगे, फिर हम इसकी rewanding करेंगे, आपको कंप्लीट करके आपको दिखाएंगे। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, अच्छे से हम करेंगे। सोलह पेपर हम इसमें लगाएंगे, जो कि पेपर हमने काट लिया है, अच्छे से हम लगाएंगे। और इसकी कंपनी बाइंडिंग थी, इसमें सोलह नंबर के वायर डाले थे साढ़े सात के वी में। इसमें तीन वायर से होता है अठारह नंबर से, लेकिन इसमें सोलह नंबर सॉरी सत्रह नंबर वायर से डाला था ये, दो तार से तेईस टन डाले थे इसमें, क्योंकि इसमें कंपनी का बाईस टन था, हम इसमें तेईस टन डालेंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अच्छे से हम लगाएंगे। अच्छे से लगा के हम कंप्लीट करेंगे इसको। जबकि इसकी इस साइज़ की पेपर हमने काट ली थी। अच्छे से लगाएंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अच्छे से हम लगाएंगे। एक एक करके हम सब में लगा देंगे पेपर, सब सारे स्लॉट में पेपर इंस्टॉल कर देंगे। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, फुल कंप्लीट प्रोसेस हम आपको बताएंगे।
अच्छे से डालेंगे। पहले हम हरे पेपर को हम एकदम नीचे डालेंगे, फिर उसके बाद से पीवीसी डालेंगे अच्छे से। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। क्योंकि हमारा पुराना चैनल डिलीट हो गया था, इसकी वजह से थोड़ी दिक्कत आ गई है। सारे वीडियो भी डिलीट हो गए थे। इस समय सीज़न भी नहीं चल रहा है, ये ठंडी का सीज़न है, इसलिए काम भी थोड़ा मंदा चल रहा है। अच्छे से हम करेंगे। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। अच्छे से हम करेंगे। लगभग हमने डाल ही दिया है, तो एक दो और रह गया है, दो चार। उसके बाद से हम इसमें वायर डालेंगे कंप्लीट करके। अच्छे से हम डालेंगे पेपर को। इसमें सोलह स्लॉट होती है, इसके चार कॉइल होते हैं जो एक ही में जॉइंट होता है। इसमें एक उल्टा और एक सीधा रिवाइंड करते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसको हम अच्छे से करेंगे, अच्छे से लगाएंगे, बिल्कुल सही तरीके से बैठाएंगे हम। देखिए इसमें चार और रह गए हैं। इसमें थोड़ा टाइम लगता है पेपर डालने में, जबकि इसकी बैरिंग टूट चुकी थी आगे वाली, इसलिए ये घिस के जल गया था।
इसके फ़ील्ड भी दो ख़राब थे जो हमने बना के रख दिया है, जबकि हम उसकी वीडियो नहीं डाल पाए हैं, जबकि हमने वो नाइट में काम किया था फ़ील्ड वाला, इसलिए लाइट भी नहीं थी, इसकी वजह से हम वीडियो नहीं बना पाए। अच्छे से लगाएँगे, अच्छे से डालेंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अच्छे से हम लगाएँगे। ये आखिरी स्लॉट है इंस्टॉल करने के लिए पेपर, जबकि हमने कंप्लीट कर दिया है। अब देख सकते हैं। अब इसमें हम वायर डालेंगे। देखिए कैसे डालते हैं। वायर डालेंगे हम। ये दो सत्रह नंबर के वायर हैं। इसके वज़न है दो किलो तीन सौ ग्राम। देखिए हम कैसे डालेंगे। इसे हम तेईस टन डालेंगे गिन के, लेयर बाय लेयर। इसमें हम फली लगाएँगे कि कॉइल का राउंड अच्छी तरह से बन जाए। दोनों तरफ़ हम फली लगा दिए हैं। इसको अच्छे से राउंड करेंगे। आप गिन सकते हैं, एक एक करके हमने डाला है। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। बिल्कुल सही तरीके से हमने डाला है वायर को। वायर यदि ऊपर फूल जाए तो हम इसके, इसको फल्ली के द्वारा अंदर डाल देंगे, जबकि इसमें लोहे वाली चीज़ हम नहीं डालेंगे, जबकि वायर छिल जाएगा। इसको अच्छे से डालेंगे।
प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसको हम अच्छे से डालेंगे। देखिए हम फल्ली के द्वारा वायर को अंदर कर देंगे। बिल्कुल सही तरीके से डालेंगे। इसको कंप्लीट करने में कम से कम पैंतालीस पचास मिनट लग जाते हैं। इसको हम बाइंडिंग करके कंप्लीट करके आपको दिखाएंगे अच्छी तरीके से। प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अच्छे से डालेंगे। लगभग ये कंप्लीट होने वाला है। अच्छे से वायर को अंदर दबा देंगे। बिल्कुल सही तरीके से बैठाएंगे। लगभग ये कंप्लीट हो गया। बाहर वाली में हम डालेंगे, इसमें भी तेईस टन ही डालेंगे। जबकि ये कंपनी बाइंडिंग थी, इसमें बाईस टन थे सत्रह नंबर से। इसमें हम तेईस टन डालेंगे, जबकि इसमें जगह बहुत है। इसको अच्छे से डालेंगे कि वायर पेपर के बाहर ना जाए सही तरीके से। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये देखिए हम सीधा बैंडिंग कर रहे हैं, फिर हम इसको बैंडिंग करके फिर हम उल्टा कॉइल बैंडिंग करेंगे इसके बाद से दूसरे कॉइल में। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। अच्छे से हम बाइंडिंग करेंगे। सही तरीके से लगाएंगे।
वायर फूल जाने पे हम फली का प्रयोग कर लेंगे सही तरीके से। अच्छे से हम इसको कंप्लीट करेंगे सही तरीके से। प्लीज़ वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, फिर आपके समझ में आ जाएगा कि इसकी rewanding हम कैसे करते हैं। ये भी एकदम कंपनी के जैसे फिनिशिंग हो जाएगा। अच्छे से हम डालेंगे वायर को टाइट करके तो। बिल्कुल सही तरीके से डालेंगे। अच्छे से वायर को अंदर की तरफ़ दबा देंगे। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। ये भी लगभग कंप्लीट होने वाला है। इसको फिर हम फली से अंदर की तरफ़ दबा देंगे। टर्न जब कंप्लीट होते हैं तो वायर बाहर की तरफ़ फेंकता है, तो उसको हम अंदर डालेंगे अच्छे तरीके से। आराम से डालेंगे तब जाकि चूँकि वायर पे स्क्रैच ना हो, स्क्रैच होने पे बाद में दिक्कत आएगी, इसलिए हम अच्छे तरीके से डालेंगे। बिल्कुल सही तरीके से। लगभग ये कंप्लीट हो गया है। अब दूसरे कॉइल में डालेंगे। देखिए हम कैसे डालते हैं। ठीक बाहर की तरफ़ हम उल्टा डालेंगे, इधर हम फली लगा देंगे। देखिए अच्छी तरीके से। अब इसमें भी ठीक हम तेज टर्न डालेंगे। ये दूसरा कॉइल है आर्मेचर का, ये तीसरा टर्न है, ये चौथा टर्न है। अच्छे से वायर को सीधी करके डालेंगे हम। ये पांचवा टर्न है, छठवां टर्न है, ये सातवां टर्न है, ये आठवां टर्न है, ये नौवां टर्न है, ये दसवां टर्न है। अब अच्छे से हम डालेंगे इसको। इसके टर्न आप गिन सकते हैं अच्छी तरीके से। इसमें हमने तेईस टर्न नहीं डाला है। प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आने पे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा आप लोग। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। प्लीज़ हेल्प कीजिएगा हमारी। अच्छे से हम डालेंगे। वायर को हम सीधी करके डालेंगे। वायर डैमेज हो जाता है तो दिक्कत हो जाती है, इसके लिए हम सीधी कर करके डालेंगे, आराम से स्लॉट में बैठ जाएगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। अच्छे से हम डालेंगे, बिल्कुल सही तरीके से। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपके समझ में अच्छी तरीके से ये आ जाएगा। इसको अच्छे से हम डालेंगे बिल्कुल सही तरीके से। लगभग कंप्लीट होने वाला है। अच्छे से हम डालेंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसको हम अच्छे से डालेंगे बिल्कुल सही तरीके से। बिल्कुल सही तरीके से हम डालेंगे इसको। इसके बाहर वाली में हम डाल रहे हैं। वायर को सीधी कर करके डालेंगे। इसको हम पूरा कंप्लीट करके आपको दिखाएंगे।
अच्छे से डालेंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अच्छे से हम राउंड करेंगे कॉइल की। देखिए जो हमने पिछला कॉइल डाला था, एक कॉइल देखिए वो कितनी अच्छी तरीके से हमने डाला है, सही से राउंड हो गया है। इसके ऊपर से हम इसमें पेपर लगाएंगे प्लायर के द्वारा, खींच के हम पेपर डालेंगे मोड़ के, फिर उसके ऊपर से हम फल्ली लगा के इसको कंप्लीट कर देंगे अच्छी तरीके से। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा आप लोग। इसको हम अच्छे से डालेंगे। ये दूसरा कॉयल है। आर्मेचर भरने में टाइम नहीं लगता है, बस इसके पेपर बैठाने में ही टाइम लगता है। पेपर बैठाने में, फल्ली लगाने में इसमें टाइम अधिक लगता है। इसको कॉटन टेप से राउंडिंग करेंगे, इसके लिए इसमें अधिक समय लगता है। इसको भरने में समय नहीं लगता है। इसकी rewanding हम आधे घंटे में हो जाती है लगभग, उससे कम ही समय लगता है। स्लॉट के कोर सही रहेंगे तो जल्दी हम रिवाइंड कर देंगे, स्लॉट के कोर सही नहीं रहेंगे तो दिक्कत आएगी, इसके वजह से टाइम लगता है। इसको अच्छे से हम रिवाइंड करेंगे दोनों तरफ से, पल्ली से हम मार देंगे स्लॉट में। इसको अच्छी तरीके से हम लगाएंगे वायर को। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और इसके हम तीसरे कॉइल को डालेंगे। देखिए ये बिल्कुल ये सीधा कॉइल डालेंगे। अब इस साइड में भी फल्ली लगाएंगे। इसमें हम एक उल्टा और एक सीधा, एक सीधा और एक उल्टा ऐसे ही करके डालते हैं, जबकि सारे सीधे डाल देने पे ये करंट नहीं बनाएगा। इसमें भी होता है एक उल्टा और एक सीधा डालना पड़ता है। अच्छे तरीके से हम डालेंगे।
प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, इसको कंप्लीट करके हम आपको दिखाएँगे अच्छी तरीके से। अच्छे से हम डालेंगे वायर को सीधा कर करके। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। प्लीज़ हमारे चैनल Desi Electrical पे आप सपोर्ट कीजिएगा। अच्छे से हम डालेंगे, जबकि बिल्कुल अच्छे से हम बताते हैं, इसमें गलत हम नहीं बताते हैं किसी भी यूजर्स को। अच्छे से हम डालेंगे, अच्छे से डालेंगे इसको। इस वायर को अंदर करेंगे हम फल्ली के द्वारा अच्छी तरीके से, जबकि लास्ट टर्न डालने में एक दो टर्न डालने में बीस के ऊपर जाता है तो दिक्कत होने लगती है। अच्छे से हम डालेंगे, लगभग ये भी कंप्लीट होने वाला है। अब इसको अंदर की तरफ दबाएंगे वायर को। इसको थोड़ी सा थोड़ा थोड़ा ठोक देंगे। बांस की फल्ली के द्वारा ये कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाहर वाली में अब हम डालेंगे अच्छी तरीके से, अच्छे से हम डालेंगे। जबकि वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है, फिर भी हमने फुल कंप्लीट बताया है आपको। अच्छे से हम डालेंगे।
प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसी से रिलेटेड वीडियो हम अपने चैनल पे लाते रहते हैं। इसको अच्छे से हम डालेंगे। अच्छे से डालेंगे। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। लगभग आपको समझ में आ जाएगा इसकी rewanding कैसे करते हैं। इसको फलिक द्वारा अंदर करेंगे, अच्छे से डालेंगे। जबकि वायर का रेट अभी इस समय हाई हो गया है। आठ सौ रुपये किलो का वायर है ये के एम पी का। अच्छे से हम डालेंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसको हम अच्छे से डालेंगे सही तरीके से। अब इसमें हम अगला कॉइल डालेंगे, लास्ट कॉइल। इसको उल्टा हम डालेंगे, इसके हम फली लगाएँगे दोनों साइड में। इसको हम राउंड फली बोलते हैं। बिल्कुल सही तरीके से हम इसकी rewanding किए हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अच्छे से हम डालेंगे। बिल्कुल सही तरीके से।
प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। ये आखिरी कॉयल है आर्मेचर का। इसको हम अच्छे से कंप्लीट करेंगे। इसमें फल्ली लगाएँगे वायर, अगर यदि बाहर आएगा तो। प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अच्छे से हम डालेंगे। फली से वायर को अंदर करेंगे स्लॉट के, जो बाहर आ जाती है, जो बाहर आ जाती है उस वायर को हम दबा के अंदर कर देंगे। बिल्कुल सही तरीके से हम बैठाएँगे वायर को, अच्छे से लगाएँगे। लगभग ये कंप्लीट होने वाला है। इसके बाहर वाली में हम डालेंगे। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अच्छे से हम डालेंगे। अच्छे से कंप्लीट करेंगे। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, फिर आपके समझ में आ जाएगा कि हमने कैसे किया है इसको कंप्लीट। लगभग ये कंप्लीट ये भी होने ही वाला है। बिल्कुल सही तरीके से हम डालेंगे।
प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। देखिए वायर बाहर आ गया है, इसके वजह से एक टर्न हमने निकाल के फिर से डालेंगे। बाहर निकाला है, फिर डाला है इसके अंदर। देखिए बिल्कुल सही तरीके से। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, फिर आपके समझ में आ जाएगा अच्छी तरीके से। लगभग ये कंप्लीट होने ही वाला है। अच्छी तरीके से डालेंगे वायर को। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। देखिए लगभग ये भी कंप्लीट हो ही गया है। देखिए ये कंप्लीट हो गया है। इस वायर को हम कट कर देंगे यहाँ से। इसको उसी में हम मोड़ देंगे। फिर हम फल्ली को बाहर निकालेंगे। देखिए हमने फल्ली पेपर लगा दिया है अंदर स्लॉट में। अब इसमें हम फल्ली लगाएंगे अच्छी तरीके से। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। देखिए हम कैसे फल्ली को डालते हैं इसमें अच्छी तरीके से। इसको हम तोड़ देंगे। फिर हम इसके अगले देखिए हम कैसे पेपर को दबाते हैं अंदर की तरफ। फिर हम इसमें फली लगाएंगे। बिल्कुल सही तरीके से। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। देखिए हम अगला पेपर डालेंगे, पेपर को दबाएंगे अगले में स्लॉट में। अच्छे से लगाएंगे हम बिल्कुल सही तरीके से।
प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। इसको हमने कंप्लीट कैसे किया है। और इसमें दो ही लूप निकले होंगे बाहर, एक शुरू वाला और एक लास्ट वाला, वो भी अंदर और बाहर से ही निकला होगा। उसके हम स्लिप रिंग में उसको ज्वाइंट कर देंगे, एक इस साइड में एक उस साइड में, ये कंप्लीट हो जाएगा। फिर इसको कॉटन टेप से हम करके बार्निश कर देंगे बिल्कुल सही तरीके से। अच्छे से दबाएंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अच्छे से हम फली को लगा देंगे सारे स्लॉट में। सारे फली को लगा के हम कंप्लीट कर देंगे सोलह स्लॉट में। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। देखिए हम अच्छे से दबाएंगे इसको। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि इसको कंप्लीट हम कैसे करते हैं। अच्छे से हम कंप्लीट करेंगे इसको। इसके आखिरी स्लॉट में डालेंगे। जबकि ये कंप्लीट हो गया है। धन्यवाद।